हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल वास्तु सपने और भविष्य में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sapne me bank को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। sapne me bank dekhna सामान्य तौर पर धन प्राप्ति या किसी प्रकार के लाभ का संकेत देता है। इसी क्रम में सपने में खाली bank dekhna आने वाले समय में असफलता, आर्थिक कठिनाई, लड़ाई झगड़ा और दुर्भाग्य का सूचक होता है। सपने में अपने आप को bank जाते हुए देखना दुख, परेशानी, मानसिक चिंता, कठिन समय के आने और किसी प्रकार के नुकसान या हानि की ओर इशारा करता है। सपने में अपने आप को bank में पैसे जमा कराते हुए देखना आने वाले समय में आपकी अपनी लापरवाही और आलस की वजह से परेशानी या किसी प्रकार की समस्या और हानि का संकेत देता है। इसी क्रम में सपने में किसी और व्यक्ति को bank में पैसे जमा कराते हुए देखना इच्छा पूर्ति और उपहार मिलने का सूचक होता है। सपने में अपने आप को bank से पैसे निकालते हुए देखना या bank से पैसे मिलना सुख समृद्धि, धन, अच्छे भाग्य, योजनाओं पर कार्य करने और नया व्यापार करने का सूचक होता है। सपने में अपने आप को bank की लाइन में खड़ा हुआ देखना परेशानी, किसी प्रकार का धोखा, विश्वासघात, रुकावट, कार्यों के पूरा नहीं होने और अच्छे समय के लिए इंतजार करना पड़ेगा ऐसा संकेत देता है। सपने में अपने आप को bank में अकाउंट खोलते हुए देखना पैसों की कमी, आर्थिक कठिनाई या परेशानी की ओर इशारा करता है। इसी क्रम में सपने में अपने आप को bank का खाता बंद करते हुए देखना भविष्य में किसी प्रकार के नुकसान और धन की हानि का सूचक होता है। सपने में अपने आप को bank में नोट बदलते हुए देखना जीवन या कार्य क्षेत्र में किसी तरह के अच्छे बदलाव का प्रतीक होता है। sapne me bank में लूट देखना या कोई आपको लूटे तो यह सपना लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद, अलगाव, परेशानी और मानसिक तनाव की ओर इशारा करता है। सपने में अपने आप को bank कर्मचारी के रूप में देखना या bank में नौकरी मिलना अच्छे भाग्य, समृद्धि, कार्य क्षेत्र में तरक्की, करियर में किसी प्रकार के लाभ और सुख सुविधाओं के बढ़ने का सूचक होता है।
आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए।